शरीर में खून का कमी या एनीमिया एक आम समस्या है। जब शरीर में आवश्यक खनिज आयरन की कमी हो जाती है तो व्यक्ति इस समस्या में पीड़ित हो जाती है। तो एनीमिया से पीड़ित व्यक्ति सांस लेने में तकलीफ, थकान, सिर दर्द, चक्कर आना और नाखून टूटने जैसे लक्षण सामना करना पड़ता है। तो शरीर में आयरन बनाने के लिए हीमोग्लोबिन का आवश्यकता होता है। जब शरीर में हीमोग्लोबिन का कम हो जाता है तो मांसपेशी और टिश्यू को पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं पहुंचाता है तो जिसका कारण से एनीमिया हो जाता है। तो परेशान होने का कोई बात नहीं है, मैं आप लोगों को एक घरेलू तरीका करके दिखाऊंगा, जिसका वजह से आपका जो खून का कमी है वो आप लोगों को मिल जाएगा। तो ये है काला तिल, इसमें विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और प्रोटीन प्रचुर मात्रा में मिलता है। तो इसको नियमित खाने से आपका दिमाग और कोशिकाओं और मांसपेशियों के ताकत मिलता है। तो आप एक बाउल लेके उसमें पानी ले लीजिए, एक काला तिल से दो चम्मच उसमें भिगा दीजिए। तो ये भीगने के बाद आप इसको लेके पेस्ट बना दीजिए। तो ये पेस्ट होने के बाद आप उसमें शहद हाफ चम्मच डाल के उसको अच्छा तरह से मिक्स कर दीजिए। तो ये है एक नेचुरल तरीका है, ये कुछ साइड इफ़ेक्ट आपका बॉडी में नहीं पकाएगा। तो उसके बाद आप एक गिलास गर्म दूध ले लीजिए। तो इसमें प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन, मिनरल और खनिज पदार्थ सब कुछ है। तो रोज़ इसको पीना चाहिए। तो आप काला तिल का जो पेस्ट करके रखा है उससे दो चम्मच लेके वो दूध में डाल दीजिए। तो वो दोनों को आप अच्छा तरह से मिक्स कर दीजिए। वो मिक्स करने के बाद आप इसको सुबह शाम में पीना चाहिए। इसको पीने से आपका जो एनीमिया का समस्या है वो ठीक हो जाएगा। तो आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब कर दीजिए। वॉचिंग के लिए आप लोगों को धन्यवाद।